दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में जो शिक्षकों की भर्ती आ रही है उसका क्या प्रोसेस रहेगा, कौन-कौन लोग इस भर्ती के लिए पार्टिसिपेट कर पाएंगे, क्या अर्हता होगी, क्या-क्या क्वालिफिकेशन होगी, सैलरी कितनी मिलेगी, पेपर होगा या नहीं होगा, इन सभी जानकारी के लिए वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं ऐसी ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए, शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा। 442 कस्तूरबा विद्यालयों में होगी तीन हजार चौरानबे शिक्षकों की भर्ती, प्रत्येक में सात सात शिक्षकों की भर्ती होगी, ऐसा यहाँ पर दर्शाया जा रहा है। इसको लेकर के ये नए सत्र में जो 2024 में सत्र स्टार्ट होगा उसको लेकर के यहाँ पर महानिदेशक के द्वारा जानकारी दी गई है। शासन ने प्रस्ताव भेज दिया है, शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया जल्द शुरू हो जाएगी, यानी शुरू हो भी चुकी है। अभी पूर्णकालिक यानी जो विद्यालय में रहकर छात्रों को पढ़ा रहे हैं उनकी सैलरी बाईस हजार पाँच सौ रुपये है और जो पार्ट टाइम है उनकी सैलरी यहाँ पर आठ हजार नौ सौ अट्ठानवे रुपये मानदेय दिया जा रहा है। बता दें आपको इसका जो नोटिफिकेशन होगा वो आपको कंबाइंड देखने को नहीं मिलेगा कि एक ही नोटिफिकेशन आए और उसी से सभी लोग फॉर्म भर दें और उनका सिलेक्शन हो जाए। ये जिलेवार, ठीक है, जिस भी जिले में इस प्रकार के विद्यालय हैं वहां पर वैकेंसीज के लिए वहां के जो कार्यालय से एक नोटिफिकेशन कुछ इस तरीके से जारी होगा। जैसे ये कानपुर देहात से नोटिफिकेशन जारी हुआ है और ये जारी कब हुआ है, एक ग्यारह दो हज़ार तेईस, यानी 2023 में ही नवंबर में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसी के माध्यम से आप शैक्षिक अर्हता और निर्धारित मानदेय, रिक्त पदों की संख्या इत्यादि का अंदाजा लगा सकते हैं। क्या प्रोसेस रहेगा सिलेक्शन का उसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी। फॉर्म कैसे भेजना होगा, फॉर्म का प्रारूप भी यहाँ पर हम भेज देंगे आपको टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, थोड़ा सा वीडियो बड़ा होगा, थोड़ा सा टाइम निकाल करके वीडियो में जो बातें बताई जा रही हैं उनको सुनिएगा, कोई भी डाउट नहीं रहेगा। महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक लखनऊ के पत्रांक इतना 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 फिर कह रहा है, कहा जा रहा है कि 11 दिसंबर 2020 प्रदत्त निर्देशों के अनुपालन में जिलाधिकारी महोदय द्वारा 25/8/2023 को प्रदान किए गए अनुमोदन एवं मुख्य विकास अधिकारी जनपदीय चयन समिति द्वारा आरक्षण व्यवस्था लागू करते हुए विज्ञप्ति प्रकाशन करने हेतु प्रदत्त अनुमोदन 26/10 को इनको मिला। फिर कानपुर का जो एक विद्यालय है यहाँ पर विकासखंड अमरौधा दिया गया है, इसमें संचालित है कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय। इसमें संविदा आधारित पूर्णकालिक शिक्षिका, अंशकालिक शिक्षिका, शिक्षणेतर कर्मी के निम्नवत रिक्त पदों पर निर्धारित अर्हता रखने वाले अभ्यर्थियों से शैक्षणिक सत्र 2023-24 हेतु पंजीकृत डाक के माध्यम से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। देखिए यहाँ पर दो तीन चीजें क्लियर हो गई कि जो आपका फॉर्म फिल होगा, फिल करके भेजना होगा, वो आपको डाक द्वारा भेजना होगा। अब आप जिस जिले से हैं वहां पर आसपास देखिए कोई इस प्रकार का विद्यालय है कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय या नहीं। अगर है तो वहां पर भी आप पता करते रहिए कार्यालय जाकर के, या फिर उस प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट की एक ऑफिशियल वेबसाइट होती है। जैसे कानपुर की बात करें तो Kanpur dot N I C dot in, Lucknow की बात करें Lucknow dot N I C dot in, ऐसे ही सभी जिले की वेबसाइट होती है, वहां पर जाकर के आप नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। इसके अलावा ये वैकेंसी जब भी आएगी, जिस भी जिले में आएगी, सिर्फ महिलाओं के लिए होगी, ठीक है, फीमेल कैंडिडेट के लिए होगी। यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है शिक्षिका, अंशकालिक शिक्षिका और शिक्षणेतर कर्मी, यानी जो नॉन टीचिंग पोस्ट होगी उसको लेकर के। अब यहाँ पर पद का नाम देखिए, पूर्णकालिक शिक्षिका की बात करें तो अंग्रेजी का यहाँ पर एक पद है, और यहाँ पर आरक्षण की अगर हम बात करें तो अनुसूचित जाति के लिए सीट रिजर्व है। वेतन यानी मानदेय की बात करें तो बाईस हजार रुपये मानदेय बताया जा रहा है। इसके लिए क्या क्या अर्हता होनी चाहिए, तो अंग्रेजी से स्नातक तक, क्योंकि ये विषय किसका है अंग्रेजी, मतलब किस विषय के टीचर की रिक्वायरमेंट है अंग्रेजी, तो अंग्रेजी से स्नातक एवं अपर प्राइमरी लेवल का जो टीटी होता है वो आपने पास कर रखा हो। प्रशिक्षण उपाधि के अंतर्गत एनसीटी के एनसीटी के द्वारा आपने बीएड किया हो, एलटी इत्यादि। यानी अगर आप यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षिका अंग्रेजी के लिए बनना चाहते हैं तो आपके पास ये अर्हता होनी चाहिए। अपर प्राइमरी लेवल का यूपी टेट पास होना अनिवार्य है। पूर्णकालिक शिक्षिका यहाँ पर विषय हिंदी और संस्कृत है, सीट एक ही है, ओबीसी के खाते में सीट है, वेतन जो है मानदेय जो है बाईस हजार रुपये है। इसमें हिंदी एवं संस्कृत के साथ आपने ग्रेजुएशन किया हो, अपर प्राइमरी लेवल का टेट आपने पास किया हो, इसके अलावा बीएड किया हो, ठीक है। अंशकालिक शिक्षिका की बात करें तो शारीरिक शिक्षा यहाँ पर विषय है, एक सीट है, अनारक्षित है। इसका जो वेतन है, चूंकि ये अंशकालिक है तो इसका वेतन नौ हजार आठ सौ रुपये प्रति माह है। इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए वीपीएड, सीपीएड, डीपीएड, टीटी अनिवार्य इसमें नहीं है लिखा हुआ है। तो अब यहाँ पर सहायक रसोईया, ये पूर्णकालिक है, ठीक है। रसोईया के यहाँ पर एक पद खाली है। कानपुर की बात करें तो यहाँ पर आठवां उत्तीर्ण मांगा गया है, पाँच हजार एक सौ पचहत्तर रुपये वेतन है। अब कैसे प्रोसेस होगा, लगभग यही प्रोसेस हर जिले का होगा, बस यहाँ पर सीटों की संख्या, आरक्षण कम ज़्यादा हो सकता है, जैसी जरूरत होगी उस विद्यालय में, उस आवासीय विद्यालय में उस हिसाब से होगा। अब यहाँ पर कहा जा रहा है, और चयन का प्रोसेस बता दें, इसमें कोई लिखित एग्जाम नहीं होगा, इंटरव्यू के माध्यम से यहाँ पर सिलेक्शन होगा। उक्त पदों के चयन पर चयन हेतु आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप पर पंजीकृत डाक के माध्यम से कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कानपुर देहात, ये एड्रेस दिया गया है। यहाँ पर इन्होंने डेट भी दे दी है कि 20 तारीख तक पहुंच जाना चाहिए, यानी एक तारीख को इन्होंने नोटिफिकेशन दिया था और लगभग 20 दिन का समय दिया है। तो आप अपने ज़िले का वेबसाइट या कार्यालय जा कर के पता कर लीजिए कि वहाँ पर इस प्रकार की कोई वैकेंसी का है प्रोसेस या नहीं है, या फिर अगर आपके आसपास में स्कूल है तो वहाँ पता कर लीजिए कि कोई सीट खाली है या नहीं है, पता चल जाएगा। ठीक है, कोई एक मतलब ये नहीं कह सकते कि एक पब्लिक एक पब्लिक नोटिस आ जाए प्रत्येक ज़िले का, ऐसा नहीं। आपको अलग अलग ज़िले में आपको देखना पड़ेगा कि है वहाँ पर ज़रूरत या नहीं। अब यहाँ पर देखिएगा, राज्य परियोजना कार्यालय के पत्रांक इतना, शासनादेश संख्या इतनी, निर्धारित प्रावधानों के अनुसार कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में शैक्षिक व शिक्षणेतर कर्मियों के रिक्त पदों पर आवेदन करने के लिए यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं। देखिए, उम्र की बात करें तो न्यूनतम 25 साल उम्र होनी चाहिए। अंशकालिक शिक्षक शिक्षिका के लिए यहाँ पर 25 से 45 वर्ष होनी चाहिए। 1 अप्रैल 2023 से गणना की जाएगी। समस्त पदों पर चयन हेतु महिला अभ्यर्थी ही रहेंगी, पुरुषों के लिए यहाँ पर नहीं है क्योंकि विद्यालय महिला मतलब बालिका विद्यालय होता है। आरक्षण राज्य सरकार के प्रावधानों के अनुसार होगा। सहायक रसोईया का पूर्णकालिक पद होगा, इसमें साक्षात्कार 50 अंकों का होगा। शारीरिक क्षमता हेतु 20 अंक, पाक कला हेतु 20 अंक, पाक कला मतलब जो किचन का काम होता है, खाना बनाना, और अनुभव हेतु 10 अंक निर्धारित होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय 6 से 8 तक का पाठ्यक्रम बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश द्वारा संचालित उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समरूप है। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 19-25 में वर्णित मान एवं मानकों की अनुसूची के अनुसार शिक्षक शिक्षिका का चयन किया जाएगा। कस्तूरबा गांधी विद्यालय में उक्त पदों पर शैक्षिक स्टाफ का चयन सीधे मेरिट के आधार पर होगा, जिसमें हाईस्कूल, इंटर, स्नातक, बीएड के अंकों के प्रतिशत तथा विभाग द्वारा निर्धारित भारांक कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में शिक्षिका शिक्षक के रूप में कार्यरत अनुभव के आधार पर, मतलब कोई पहले से अगर यहाँ पर काम कर चुका है तो इसको कुछ ना कुछ भारांक भी दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं इसके पहले जो आपने वीडियो देखे होंगे उसमें ये सब चीज़ें नहीं बताई गई होंगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई डाउट नहीं रह गया, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर अनिवार्य अर्हता के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं कि अंग्रेजी और हिंदी के लिए यहाँ पर अपर प्राइमरी, चूंकि यहाँ पर सिक्स टू एट की बात कही जा रही है इसलिए अपर प्राइमरी का आपका टीईटी पास होना चाहिए और, और इस हिसाब से ये सीटेट को भी मान्यता देना चाहिए। अब ये देते हैं कि नहीं देते हैं ये बात की बात है। यहाँ पर इन्होंने जो ये वाला यहाँ पर था उन्होंने लिखा है उच्च प्राथमिक स्तर की टीटी, तो हाँ सीटेट को ये लोग मान्यता देना चाहिए वैसे मेरे हिसाब से कि यहाँ यहाँ पर इन्होंने उत्तर प्रदेश टेट परीक्षा ऐसा कुछ नहीं लिखा है, तो अगर आपने सीटेट पेपर टू पास किया होगा तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। आगे कहा जा रहा है अभ्यर्थी के आवेदन पत्र के साथ निर्धारित स्थान पर नवीनतम पास पासपोर्ट साइज की सौ प्रमाणित कलर फोटो चस्पा किया जाना है। बाकी पैंतालीस रुपए का यहाँ पर एक टिकट भी लगाना होगा। आवेदन पत्र के साथ अनिवार्य रूप से दो लिफाफा अपना पता लिखा हुआ भी संलग्न करें जिसपे पैंतालीस रुपए का टिकट चस्पा हो। एक लिफाफे में केवल एक ही आवेदन पत्र स्वीकार किया जाएगा। एक लिफाफे में एक से अधिक आवेदन करने पर सभी आवेदन पत्र निरस्त कर दिए जाएंगे। लिफाफे के ऊपर कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय एवं आवेदित पद का नाम स्पष्ट रूप से अंकित हो। ठीक है, यहाँ पर लास्ट डेट दी गई है। तो इसी तरीके से आप अपने जिले का देखते रहिएगा। उपर्युक्त समस्त पद अधिकतम 11 माह 29 दिन अथवा शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए नियत मानदेय पर संविदा, यानी ये एक साल के लिए लगभग है, 11 माह 29 दिन दिया है, लगभग एक साल के लिए संविदा पर आपको यहाँ पर रखा जाएगा। आगे क्या कहा जा रहा है, रिक्तियों की संख्या घट बढ़ भी सकती है। ठीक है, आगे कहा जा रहा है जो आपके डॉक्यूमेंट हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही मानदेय का भुगतान किया जाएगा। विज्ञप्ति को किसी भी समय निरस्त करने का अधिकार भी जनपदीय समिति के पास होगा। ठीक है, तो इस तरीके से फॉर्मेट है। आप यहाँ पर अपनी फ़ोटो लगाइए, नाम लिखिए, विषय लिखिए, अंग्रेजी हिंदी में दोनों में नाम, पिता का नाम, पति का नाम, स्थायी पता, पत्र व्यवहार का पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आरक्षण, जन्मतिथि अंकों में और शब्दों में। और बाकी यहाँ पर आपको आ, महिला पुरुष ये भरना है, जाति, शैक्षणिक योग्यता जो भी आपने कर रखा है इसको भर करके बाई पोस्ट भेजना। आप देखिए आपके ज़िले में वैकेंसी अगर है तो फॉर्म फिल करिए, नहीं है तो फिर आप अपनी जैसे तैयारी कर रहे थे वैसे ही करते रहिएगा। उम्मीद करते हैं सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। इस संबंध में अगर आगे की कोई अपडेट आएगी तो हम आपको सूचित करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।